मैं विनोड आरिया और हमारे खंकल मधुलाला चाचा जी आज हम लोग सुबा छट महा पर्व के दूसरे दिन आज ही निर्जला बर्त रखा जाता है और देखे आज पूरी बजार सज गई है और देखे इधर फलों की बजार पूरा बिलतरा रूर सजा हुआ है जिसके बारे में आप क्या कहेंगे छट के बारे में छट कैसा पर्व है जिसको बहुत सर्था से हमा ताय बहने इसको मनाती है और निर्जला 24 घंटा परत रत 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 चोटकी छट के नाम पर लोग परत रती है इसकी माताय बहने अपने परिवार को सुज़शित करने के लिए बच्चों के लिए पती के लिए बरत रती हैं यह माता जननी जगते जगतंबे माता इनको कहा गया है आप बात है आप बनावे और सम्मान के अवर्टों पर रखे रन्यवार यह गन्य की दुकान लगी हुई है बहुत यह कहां से आता है यह पक्सारी से गारी से लेकर आते हैं कितने का है एक है एक पतीस्ती चलना है ठीक है हम और लोगों से अभी बात करते हैं और यह केले की दुतान देखिए बड़ी जवरजस्त जीधर देखिए फलो फल अभी बाजार में भीड़ने सुबह का वक्त है और भीड़ इसके बाद बहुत ज्यादा होने वाली है इसम सुबह ही निकल गया और यहां देखिए अनार सेफ सब चीजों से फड़ा पड़ा हुआ है बाजार शुबह का वेला है इसलिए भीड़ नहीं है छे साथ बज़ रहे होंगे दुपार तक इतनी भीड़ होगी कि इसमें जगह नहीं रहेगी पूरा बाजार वह सजा हुआ ह ज़री बाजार लगी हुए तक इतनी शुब्सुदत लग रहे हैं यहां पूजा की भी सामागरी है जिसमें चावल क्या-क्या होता है हमको तो पूरा मालूम नहीं है तो यह देखिए जबरजस्त है यह मेरे एक मित्र है यह सबजी की बाजार लगाया है यह फलो की बाजा पार लगाये हुने कैसे सब चला है भाई सो रुब्ये में दो किलो और मुसंबनी अचा फीड होईगी ज्यादा पार में और देखिए मेरे मित्र मजा ले रहे हमसे यह हमारे यारो भाई है बड़े जबरजस्त मेरे फैन है क्या कहेंगे छट के बारे में मनाईए तुझे स मनाईए